कपड़े की देखभाल ठीक से करें, मकान की देखभाल ठीक से करें, अपने वाहन की देखभाल ठीक से करें, तो वो सुंदर भी रहता है और कुछ ज़्यादा उम्र पा जाता है, अच्छे से चलता है, आकर्षक भी लगता है। बिल्कुल यही स्थिति है कि हम अपने जो सिस्टम्स हैं, अपने जो अंग प्रत्यंग हैं शरीर के, इनकी भी देखभाल ऐसे ही करनी चाहिए जैसे घर के गैजेट्स की देखभाल हम करते हैं। इसकी देखभाल अगर ठीक से होती रहे तो इसमें ताकत बनी रहती है। घर की देखभाल ठीक से नहीं होगी तो खुरी लग जाती है, सीमेंट उखड़ने लगता है, ईंटें खुरने लगती हैं, ढह जाता है मकान। ऐसे ही उचित देखभाल के अभाव में हम बहुत सी बीमारियों से घिर जाते हैं, क्योंकि हमारी जो झेलने की ताकत है वो घट जाती है। एक बहुत प्यारा सा सवाल मुस्कुराने को मजबूर करता है। एक बहन ने पूछा, सेतिया किरण नाम है उनका, उन्होंने पूछा कि जब आँखों को त्रिफला जल से धोएं तो क्या आंखें खोल लेनी चाहिए? आपको भी लग रहा होगा कि ये सवाल कैसा है, लेकिन ये सवाल ये बताता है कि हमारे बच्चों को, नई पीढ़ी को शरीर के अंगों की उचित देखभाल की ट्रेनिंग अब नहीं दी जा रही है। मेकअप की ट्रेनिंग है, फेशियल्स की ट्रेनिंग है, नाखूनों को क्या पेडिकेयर और ये सब चीज़ों की ट्रेनिंग है, लेकिन आँख भी अंदर से साफ़ की जाती हैं, नाक भी अंदर से साफ़ की जाती है, कान भी अंदर से साफ़ किए जाते हैं। अपने जो प्रजनन अंग हैं उनकी भी सफाई ज़रूरी है। इस बात का शायद बच्चों को हमने बताना ही बंद कर दिया और उसका कारण, उसका परिणाम अच्छा नहीं आ रहा है। आँखों को साफ रखना, सुरक्षित रखना तो हमारा पहला धर्म है। कहते हैं कि आँख है तो जहान है। अगर आँख ही हमारी ठीक से काम नहीं कर रही तो दुनिया का किस सारी खूबसूरती हमारी किस काम आएंगी। आँख धोने के लिए आंखें खुली होनी चाहिए, क्योंकि आंखें अगर बंद हैं तो आंख अंदर से आप कैसे धोएंगे। स्वस्थ लोगों को ये चाहिए कि वो जब नहाते हैं, आयुर्वेद तो ये कहता है कि आप अगर मुंह में ताज़ा पानी भर के दिन में तीन बार आंखों में सौ छींटे देते हैं, यानी छबके आंखों में लगाते हैं ताज़े पानी से मुंह में पानी भर के, तो फिर आपको उम्र भर आंखों के इलाज के लिए डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपकी आंखें निरोग और स्वस्थ रहेंगी। कितना सस्ता सौदा है, लेकिन उस सौदे को भी हम सुन करके टाल देते हैं। जैसे मैं ये गलतफहमी नहीं पालता कि मेरे जितनी भी बात आप सुन रहे हैं वो ध्यान से सुन रहे हैं, या फिर अगर सुना भी है ध्यान से तो उसको आप फॉलो भी करेंगे। मैं कतई इस बारे में आश्वस्त नहीं हूँ। क्यों? क्योंकि मैं सिर्फ अपने काम तक मेरी जिम्मेदारी है। मैं जो कहता हूँ उसके लिए जिम्मेदार मैं हूँ, लेकिन आप कितना सुनते हैं और कैसे सुनते हैं इसकी जिम्मेदारी आपकी है कि उसका आप कितना अर्थ ले पाते हैं। हम जब नेत्रों के शोधन की बात करते हैं तो मैंने कहा कि आयुर्वेद ने बता दिया रास्ता, और आसान सा रास्ता है। सुबह उठ करके मुंह धोएं, आंखें धोएं, दोपहर भोजन के बाद में धोएं आंखें, शाम को भोजन के बाद धोएं आंखें, तो ठीक रहेगा। नहीं इतना कर सकते तो कम से कम नहाने के लिए तो आप जाते हैं, और नहाने के लिए जब आप जाते हैं तो बाल्टी में पानी भरा है नहाने के लिए, तो सबसे पहला काम हमें यही करना चाहिए, क्योंकि शीर्षा स्नानम यानी स्नान जो है, स्नान है, अभिषेक है, यानी ये सिर से ही होता है। और सिर पर ठंडा पानी, ताज़ा पानी डालने के बाद फिर थोड़ा नीचे आए तो हमारी आंखों का नंबर आता है। और हमारा धर्म ये बनता है कि जो बाल्टी में हमने पानी भरा है उसमें से चुल्लू भर पानी अपने मुंह में भरें और उसके बाद अपने चेहरे को बाल्टी में डुबो दें, यानी आंखें पानी में चली जाएं। आंखों को खोलिए, आंखों को झपकिए, आंखों को दाएं बाएं घुमाइए, ऊपर नीचे यानी घुमाइए पलकों को, चक्राकार घुमाइए, त्राटक भी हो जाएगा, आंखों का शोधन भी हो जाएगा और आंखों को ताज़े पानी के संपर्क में आकर के ताजगी भी मिलेगी, स्वच्छ हो जाएंगी आपकी आंखें। तो उतना काम करना चाहिए। फिर अगर कोई समस्या आ गई है हमारी अज्ञानता की वजह से, क्योंकि देखभाल तो हम कर नहीं रहे हैं, जब देखभाल नहीं कर रहे हैं तो हमारे सामने कंजक्टिवाइटिस आ गया, हमारे सामने पड़ रोहे आ गए, हमारे सामने अभी ये ब्लैक फंगस आ गया, एकदम जो तत्कालिक समस्या सामने आ रही है। उसके कारण हालांकि डॉक्टर्स ने खोज लिए हैं कि कोरोना वायरस के इन्फेक्शन के बाद ठीक होकर के जब आप आ जाते हैं तो हमारे रक्त में कुछ परिवर्तन होते हैं और उसकी वजह से जो स्टेरॉयड दिया गया या डायबिटीज़ लोगों को है, तो ऐसे लोगों को जल्दी से ये, क्योंकि कमज़ोर कोई पकड़ता है रोग तो वो ब्लैक फंगस की बीमारी आ जाती है। तो लेकिन उसमें भी हमारी हर बीमारी में ये आंख मूंद करके सच जान लीजिए कि हर बीमारी में जो पहला हमारा मित्र है वो हमारी इम्यूनिटी है। चाहे वो ताज़ी नए से नए रूप लेकर के आए बीमारी और या परंपरागत बीमारियाँ हों, तो जिन लोगों की इम्यूनिटी बढ़ी हुई है, जीवनी शक्ति बढ़ी हुई है, रोगों से लड़ने की ताकत बढ़ी हुई है, तो निश्चित जानो कि वो रोग उनका कुछ नहीं बिगाड़ सकता। तो इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए पूरे ओवरऑल इम्यूनिटी भी और सिस्टम्स की इम्यूनिटी भी, तो उसके लिए ये कहा गया कि हम अपनी आँखों को नीम के जल से धोएं या त्रिफला के जल से धोएं। दोनों ही स्थितियों में नीम के जल से धोना धोना है तो रात को नीम के नीम का पानी पका करके और रख दीजिए, ठंडा हो जाएगा सुबह तक, बल्कि मिट्टी के बर्तन में रखिए और उससे आप आँखों को धोइए। आँखों को धोने का भी ये कि वेस्टेज कम से कम होनी चाहिए। ना सोचे कि नीम का पानी है कोई बात नहीं, वेस्ट हो जाए तो क्या है, फिर और पत्ते पका लेंगे। पत्ते भी ऐसे ही नहीं पैदा हो जाते हैं। हम प्रकृति का जब आवाहन करते हैं और उससे कुछ लेते हैं तो फिर उसका पूरा पूरा उपयोग हमें करना चाहिए। तो हम उन्हें छोटी सी बॉल में, कटोरी में लेकर के, या हम अपनी अपनी जो हमारी ये उंगलियां हैं, हमारी चुल्लू है, इसमें भर करके इससे अपनी आँखों को धोएं। इसमें पानी हो तो उस पानी से जब धोएंगे तो आंखें निर्मल भी होंगी, इन्फेक्शन से मुक्त भी रहेंगी और इसके साथ साथ नेत्र ज्योति भी बढ़ेगी, इसमें कोई संशय नहीं। अगर शीशा अच्छे से साफ कर दिया जाए तो पारदर्शिता हो जाती है, आर पार देखना आसान हो जाता है, ऐसा ही इसमें है। लेकिन ये बात इन बहन ने जो पूछी तो उनके माध्यम से सब तक पहुंच जानी चाहिए कि आँखों को शोधन का मतलब है आंखें खोल करके जो आपके नेत्र हैं उनको शोधन करना है। बंद आंखों पर तो ऐसा ही हो गया जैसे कपड़े पहन करके आप मालिश करने लगे, तो उसका तो कोई फ़ायदा नहीं, कपड़े गंदे होंगे और कुछ नहीं। आंख बंद करके आप पानी के छींटे जाएं डालते हैं तो वो त्वचा को साफ़ कर सकती है, हमारी पलकों को साफ़ कर सकती है, लेकिन हमारी आंखों को सफाई नहीं मिलेगी। ऐसे ही मैंने कहा बाल्टी में पानी डाल करके आप, कोई रोग नहीं है तो रोज़ ऐसा करिएगा कि दिन में कम से कम स्नान के समय तो नेत्र शोधन करिए, और अगर दिन में तीन बार आप नाश्ते के बाद, भोजन के बाद, सायंकालीन भोजन के बाद मुंह में पानी भर के आँखों को ताज़े जल से धोते हैं तो आपको रोगों के पास नहीं जाना पड़ेगा। उसके बाद अगर आपको स्पेशली जैसे अभी सजेस्ट किया है हमने, इस महामारी में आँखों में हो रहे प्रदूषण को लेकर के के नीम से या और आपके त्रिफला जल से नेत्रों का शोधन करना है तो उसमें भी आंखें खुली ही रहनी चाहिए। आंखें खुली रख कर के अगर आप शोधन करेंगे तो निश्चित रूप से आपको फ़ायदा होगा। बंद आंखों में शोधन का कोई औचित्य नहीं बनता है।